अच्छा यार, एहसान कर दिया आपने यस नो बोल करके। आ रहा हूं मैं तुम्हारे यहाँ, जल्दी आ रहा हूँ, फिर सामने से देखते कैसे नहीं बोलते हो। यहाँ तो मुझे बहुत परेशान करते हो यार। चलो देखो, <clears throat> क्वेश्चन में कुछ ऐसा बोला जा रहा है ना कि अगर मैं रिएक्शन लिखूं तो नाइट्रोजन का रिएक्शन कराना है किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ, और रिएक्शन करा के हमको क्या बनाना है, अमोनिया प्रोड्यूस करवाना है। तो अगर मैं इस रिएक्शन को बैलेंस करूं तो बैलेंस करने के लिए आप एक काम करो, थ्री एच टू कर लो और टू एन एच थ्री कर लो। अभी आप चेक कर सकते हो रिएक्शन बैलेंस है। फिर आपको क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि आप एक काम करो, फिफ्टी के जी नाइट्रोजन ले लो एंड टेन के जी हाइड्रोजन ले लो और इनको आपस में रिएक्शन करवाना स्टार्ट करो। एट the end जब भी रिएक्शन रुकेगा वो टाइम पे आपको बताना है कि अमोनिया कितना बनेगा। पहला क्वेश्चन आपसे यही है। दूसरा क्वेश्चन ये है कि अगर इन दोनों में से, किन दोनों में से, नाइट्रोजन हाइड्रोजन में से अगर कोई बच जाता है तो कितना बचेगा वो भी आपको बताना। तो पहले आप एक काम करो, पहले ये बताओ कि अमोनिया कितना बनेगा, ये आप सॉल्व करने की कोशिश करो। अच्छा, आप में से कोई भी ऐसा है जो ऐसा बता सके कि रिएक्शन, ये क्वेश्चन आप सॉल्व करना स्टार्ट कैसे करोगे? सॉल्व होगा नहीं होगा, क्या होगा वो हम लोग बाद में सोचेंगे। कोई ऐसा है जो ये मुझे बता सके कि ये आप सॉल्व करना स्टार्ट कैसे करोगे? जल्दी बोलो भाई। अरे नहीं बोलना होता है ना तो आपके पास ये फ्रीडम भी है कि आप कह सकते हो, आप ये सीधा सीधा बोल दो सर नहीं बताएंगे, कोई बात नहीं, मैं प्रोसीड कर लूंगा। फर्स्टली नंबर ऑफ मोल निकालना पड़ेगा। शायद क्यों बोल रहे हो यार, <laughs> मतलब निकालना पड़ेगा तो बोलो निकालना पड़ेगा, शायद क्यों बोल दो? शायद बोलने का मतलब कॉन्फिडेंस नहीं है, ठीक है। शायद बोलने का सिंपल सा मतलब होता है कि कॉन्फिडेंस नहीं है। हाँ बताइए क्या बता रहे हैं। चलिए मोल मान लीजिए कैलकुलेट कर लिया, फिर बोलो बच्चे। रिजाउल आप बता रहे थे कुछ।
कोई भी बता सकता है भाई कि आप कैसे प्रोसीड करोगे। इतना मतलब पकाओ नहीं यार, इतना प्यार से बोलते, इतना प्यार से समझाते। आपसे पूरा सॉल्व करने के लिए भी नहीं बोल रहे, बस ये बोल रहे कि आप कुछ बता दो कि कैसे स्टार्ट करोगे। नहीं, कोई नहीं बताएगा यार, फिर तो मेरा पढ़ाना बेकार है। सच तो ये है, जब आप इतना भी नहीं बोल पा रहे हो ना, तो मुझे नहीं पढ़ाना चाहिए, मेरा पढ़ाना बेकार। क्योंकि मैं जब पढ़ाता हूँ ना तो एटलीस्ट स्टूडेंट बोल तो देता ही है। नहीं बोल रहे हो मतलब मैं बेकार हूँ। आपके अंदर टैलेंट होगा बट मैं बेकार हूँ, सीरियसली। कोई नहीं बोलेगा। स्टिल कोई नहीं बोलने वाला कि क्या करने वाले हैं। Open your copy everyone right now, and पीछे जितने क्वेश्चन करे हुए जरा सॉल्व करके वापस से रीड करो तो, नहीं तो पीछे का क्वेश्चन उठा करके दूँगा। अगर मैंने किसी का नाम ले लिया और मुझे करेक्ट आंसर नहीं मिला तो फिर बेटा समझना, क्योंकि पीछे तो हाँ हाँ बोल करके आए हो बहुत। I have an other choice too, आपको बुलवाने के लिए मेरे पास और भी चॉइसेस हैं। नहीं समझ में आता है, से इट क्लियरली, सर नहीं समझा। आप दस बार पूछोगे दस बार बताऊँगा, सौ बार पूछोगे सौ बार बताऊँगा। हाँ बोलने के बाद आप मुकर नहीं सकते। चलो ये क्वेश्चन हटाता हूँ मैं और पीछे का क्वेश्चन ओपन कर रहा हूँ, और जिससे पूछूँगा वही बताएगा। In case if you are not answering, अगर आप आंसर नहीं कर रहे हो, बी रेडी फॉर दैट कि आगे क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, क्योंकि प्यार व्यार वाली भाषा कुछ देर तक ही चलती है ना, बहुत ज्यादा देर तक चलती नहीं। तो चलो आपसे मैं कुछ एक दो क्वेश्चन पूछ ही लेता हूँ, और जिससे पूछूँगा वही बताएगा। हाँ, तीन लोग गायब, वेरी गुड। तो मेरे पास सबका लिस्ट है, मैं सबको एक एक करके अब बुलाऊँगा। जो एब्सेंट है उसको भी मार्क करूँगा आज। जस्ट वेट। ये क्वेश्चन आप देख लो, एक बार देख लो, मैं किसी का भी नाम ले सकता हूँ और किसी से भी कुछ भी पूछ सकता हूँ, आप देख लो।
ये क्वेश्चन सभी का किया हुआ है। सो let me ask. चलो भाई, अच्छा एक काम कर दे, जो रिस्पॉन्ड नहीं करेगा उनके कांटेक्ट नंबर भी हैं, पेरेंट्स के नंबर भी हैं, मैं लाइव कॉल भी कर लेता हूँ, सभी लोग आराम से सुनते रहेंगे। Let's start with the Gulzar. Gulzar ये क्वेश्चन कर लिया? नहीं, एब्सेंट, एब्सेंट है ना? अगर मुझे रिस्पॉन्स नहीं मिला that means I can conclude कि आप एब्सेंट हो। ठीक है, इनसे हम बात कर लेते हैं अभी क्लास में। ठीक है, देखो आप कितने लोग भागते हो। परवेज, परवेज एब्सेंट। एक तो बढ़िया बहाना है कि आप बोलोगे नेटवर्क इश्यू है, नहीं नेटवर्क इश्यू नहीं है। <clears throat> When I was started the class, it was 10. Now it is 3. That means जानबूझ के डिस्कनेक्ट करा हुआ है। या आप क्वेश्चन पूछने वाले कब तक भागोगे? दो तीन दिन में मैं पहुँच रहा हूँ, फिर देखते हैं। खालिद एब्सेंट, अली अहमद एब्सेंट। आज सबके, सबके यहाँ कॉल करूँगा मैं, सबके यहाँ जितने लोग एब्सेंट लग रहे हैं, मुझे भी पता चले कितने लोगों का नेटवर्क इश्यू आता है।
Okay, Lalen Gravi Gwari absent, very good. Tamanna absent, Abdul Kalam absent, Shahnoor absent. मतलब सीपीएसबी क्लास में भी कोई नहीं है, ध्यान रखना, इसका कंक्लूजन ये निकलता है, ये चीज ध्यान रखना। अगर आप क्लास में बैठे हो और नहीं बोल रहे हो, मैंने पूछा है रेस्पॉन्स नहीं आया, मतलब आप एब्सेंट हो, सीधा सीधा। Ruhel absent, Anas absent, okay, Izharul absent, Sarwar absent. Is anyone there in classroom? Just tell me the name, क्योंकि मैंने जितने को बोला सब एब्सेंट, मतलब केवल दो ही है, उमर एंड मुन्नी, बस दो लोग हैं, बाकी सब लोग गायब। Anyone there in the classroom? जो सीपीएसबी का लिंक है उसमें कोई है, क्लासरूम में कोई है? एनीवन? नहीं, अगेन कोई नहीं है। मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ यार, जब कोई है ही नहीं, मैं पढ़ा किसको रहा हूँ? बड़ा ऑब्वियस चीज है। Switch, switch on the camera, switch on the camera in classroom. भाई जब इतने सारे लोग हैं तो मैं इतना बोल रहा हूं, कोई रेस्पॉन्ड क्यों नहीं कर रहा है?
सर इन्हों रफ कॉपी में लिख कर ला रहे हैं, इन्हों ढूंढ नहीं पा रहे हैं कहाँ लिखे हैं।
तो ऐसा, ऐसा काम नहीं चलेगा बेटा लोग, ऐसा काम नहीं चलेगा। फिर तो आज जो सीखा कल पूछूँगा गायब है। तो अगर ऐसा हो रहा है बच्चे, आज सीखा कल गायब, दो साल बाद मेडिकल और इंजीनियरिंग का एग्जाम देना है, जब कल का चीज मुझे नहीं मालूम है, दो साल बाद का क्या करूँगा यार? It is not the right way. Even आपसे तो मैं इतना भी पूछ रहा हूँ कि जस्ट टेल मी कि आप क्या सोच रहे हो, क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करोगे। मैंने ये तो बोला नहीं आप मुझे पूरा सॉल्व करके दो।
सॉल्व करके दो, ये भी बोलूँगा सामने से और जल्दी ही। लेकिन अभी जो कह रहा हूँ वो तो बता दो कि आप बस इतना बोल दो माइक में कि सर ये क्वेश्चन है, इसको पहले मोल कैलकुलेट करूँगा, फिर लिमिटिंग रिएजेंट कैलकुलेट करूँगा, फिर प्रोडक्ट फाइंड आउट करूँगा। और ऐसा कम से कम मिनिमम मैं बता रहा हूँ अराउंड ट्वेंटी क्वेश्चन क्लास में करे हुए। What is the use कि हम आपके सामने ट्वेंटी क्वेश्चन सॉल्व करें, आप कहीं उल्टा सीधा लिखो और मत लिखो, पता नहीं क्या कर रहे हो, मैं तो देख नहीं पा रहा हूँ यहाँ बैठ के। और फिर नेक्स्ट डे जब ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आता है, इक्कीसवां क्वेश्चन आता है, आपको पता ही नहीं। तो ऐसे आप बेटा बताओ कि अगर मैं एक हजार भी क्वेश्चन करा लूं, कोई फायदा है? नो यूज। इवन मेरा ही यूज नहीं है, मैं ही बेकार हूं। आप इंटेलिजेंट हो गए, बेकार तो मैं हो गया ना यहाँ पे। I can not help in this situation. आप जब तक इतना नहीं बता पा रहे हो कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है, मैं कैसे हेल्प करूँ बताओ? केवल एक बच्चा है जिसने रेस्पॉन्ड करा हुआ है, उमर, रेस्ट बाकी सब गायब है। तो फिर एक ही बच्चे को पढ़ाना चाहिए, जिसको पढ़ना है यार उसे पढ़ाना चाहिए, जिसे नहीं पढ़ना चाहिए, पढ़ना ही नहीं है उसे क्यों पढ़ाना चाहिए मुझे? बड़ा आसान सा लॉजिक है, जिसे नहीं पढ़ना है उसे पढ़ा के क्या कर लेंगे हम। चलो get back to the question and मुझे ना करेक्ट आंसर चाहिए फिर से, और इस बारी ना जिससे भी नाम लूँगा एटलीस्ट uh, इतना तो मुझे दिखाई दे दिया कि आप क्लासरूम में हो, तो अगर आप क्लासरूम में हो टेक the mic, जिसको भी नाम लूँगा जस्ट टेल मी कि आप कैसे प्रोसीड करोगे क्वेश्चन को, ठीक है? हाँ तो बोल दो। लो बेटा, आप हाँ बोलोगे नहीं, रेस्पॉन्ड कहाँ से करोगे, क्वेश्चन कैसे बताओगे? ये भी एक समस्या ही है। आप लोगों के पास माइक है या नहीं है बोलने के लिए? अच्छा नहीं है, अच्छा सही है यार, हम तो पागल ही हो जाते हैं बोल बोल के। चलो फिर एक काम करते हैं, मैं ही सॉल्व कर लेता हूँ। एंड में मालूम है क्या होगा, मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, जो कि हर साल हो जाता है। आ, मुझे नहीं सीखना है, आपको सीखना है। You have to work, आपको करना पड़ेगा।
अब कितना समझाऊं आपको मैं। N two plus three H two is giving two N H three. And देखो आपको मैंने बोल भी दिया था, क्वेश्चन एक्सप्लेन भी कर दिया था कि नाइट्रोजन कितना दिया बच्चे, 50 केजी दे दिया आपको, हाइड्रोजन कितना दिया, 10 केजी दे दिया। आपसे सिंपली ये पूछ रहे थे कि अमोनिया कितना बनेगा, एंड ये जो रिएक्टेंट है इसमें से अगर कोई बच जाता है तो कितना बचेगा, ये ढूंढना था। तो किसी ने आ, ऐसा बोला था, let me let me find the name, okay, Umar Umar ने ही बोला था कि आप पहले एक काम कर लो, मोल कैलकुलेट कर लो। ठीक है, मोल कैलकुलेट कर लेते। देखो अगर मुझे नाइट्रोजन का मोल कैलकुलेट करना है तो नाइट्रोजन का मोल कैसे कैलकुलेट करेंगे? मास ऑफ द नाइट्रोजन किस यूनिट में? ग्राम में, क्योंकि हम लोगों ने मोल का फॉर्मूला क्या सीखा था, मास ऑफ द सैंपल, और वो मास किसमें होना चाहिए, ग्राम में होना चाहिए, डिवाइडेड बाय मोलर मास। ये आपका फॉर्मूला था मोल कैलकुलेट करने का। तो अगर नाइट्रोजन का मोल कैलकुलेट करना है तो हमारे पास 50 केजी था, just convert that KG into gram by multiplying ten raise three. ऐसा करने से क्या हो गया, आपका मास ग्राम में मिल जाएगा, डिवाइडेड बाय नाइट्रोजन का मोलर मास इनटू लिखा हुआ है, एक सिंगल नाइट्रोजन का मास 14 होता है तो दो नाइट्रोजन कितना होगा 28, तो मोलर मास क्या मिलेगा 28 ग्राम पर मोल। ये आपको नाइट्रोजन का मोल मिल गया। Similarly you can calculate the mole of hydrogen, और हाइड्रोजन का मोल कैलकुलेट करने के लिए जो केजी में दिया था इसको ग्राम में कन्वर्ट कर लिया, डिवाइडेड बाय हाइड्रोजन H2 का मोलर मास कितना मिलता है, 2 मिलता है, ये मोल मिल गया। फिर मैंने पिछली क्लासेस में आपको कई बार बोला था एंड इवन अभी भी बोल रहा हूं, आप यार लिख लिया करो एटलीस्ट, जब मैं किसी एक चीज को कई बार रिपीट कर रहा हूं, स्ट्रेस दे रहा हूं, मतलब वो चीज इंपॉर्टेंट है, आपको कॉपी कर ही लेना चाहिए। अब देखो, अब हम लोग एट नाइन में पढ़ने वाले छोटे बच्चे नहीं है कि बच्चा ये लिख लो, ए फॉर एप्पल लिख लो, नहीं, ऐसा थोड़ी होता है यार। मैं अगर किसी चीज को बहुत ज्यादा बार बोल रहा हूँ, स्ट्रेस दे रहा हूँ, तो जस्ट कॉपी इट ना, ये आगे यूज होगा, फर्दर भी यूज होगा। तो मैंने आपको पिछली क्लासेस में सिखाया था कि अगर कभी भी किसी भी क्वेश्चन में, स्पेशली जब आप फिजिकल केमिस्ट्री सॉल्व कर रहे हो, तो किसी भी क्वेश्चन में दो रिएक्टेंट रहे और दोनों रिएक्टेंट के बारे में इंफॉर्मेशन दे दिया जाए, या तो दोनों रिएक्टेंट का मास दिया रहेगा, या फिर इनका मोल दिया रहेगा, या फिर वॉल्यूम दिया रहेगा, या फिर नंबर दिया रहेगा, या फिर इनका कॉम्बिनेशन, किसी एक का मास दूसरे का मोल, ऐसा करके कॉम्बिनेशन भी दे सकते हैं। बेसिकली मैं ये कहना चाहता हूं कि दो या दो से ज्यादा रिएक्टेंट हैं और सभी रिएक्टेंट का इंफॉर्मेशन इनपुट आपको दे दिया गया है, तो हंड्रेड परसेंट गारंटी होता है कि ऐसे क्वेश्चन में जो कॉन्सेप्ट लगता है वो लिमिटिंग रिएजेंट का ही कॉन्सेप्ट लगाना है, फिक्स है। ये तरीका है कि आपको पता चल जाए, आपको क्वेश्चन पढ़ने के साथ ही ना पता चल जाना चाहिए, अरे इसमें तो लिमिटिंग रिएजेंट हमको लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन हाइड्रोजन दो ही रिएक्टेंट है और दोनों का मास आपको दे रखा है। तो हमने पढ़ा और हमको पता चल गया कि यार इसमें तो हमको लिमिटिंग रिएजेंट लगाना पड़ेगा। अब लिमिटिंग रिएजेंट के लिए मुझे लिमिटिंग रिएजेंट ढूंढना पड़ेगा कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन में से लिमिटिंग रिएजेंट कौन, और उसके लिए आपको तरीका सिखाया गया था कि आप क्या करने वाले हो, आप के रेशियो कैलकुलेट करने वाले, जिसका के रेशियो का वैल्यू कम होता है, मिनिमम होता है, वो लिमिटिंग रिएजेंट हो जाता है। तो के रेशियो कैसे मिलता है? के रेशियो हम लोग कैलकुलेट करते थे जो अमाउंट टेकन, मतलब नंबर ऑफ मोल जो आपने लिया रिएक्शन करवाने के लिए, डिवाइडेड बाय स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट। ये आपको फॉर्मूला हमने सिखाया था। तो अगर मैं N2 के लिए के रेशियो कैलकुलेट करूं तो नाइट्रोजन का जो मोल है वो कितना है, 50 into ten raise three divided by twenty eight. ये तो बच्चे मोल है, मोल आपको ध्यान रखें क्या लिखना है, mole divided by stoichiometric coefficient. तो नाइट्रोजन को जब ये मैंने देखा रिएक्शन बैलेंस था, नाइट्रोजन का स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट कितना था, वन था। तो अगर मैं इसको वन से डिवाइड भी कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा, सेम मिलेगा, 50 into ten raise three divided by twenty eight ही रह जाएगा। ये के रेशियो किसका, N2 का हो जाएगा। सिमिलरली अगर मैं H2 का के रेशियो कैलकुलेट करना शुरू करूं तो हाइड्रोजन का मोल कितना, 10 into ten raise three divided by two. बच्चे ये क्या है हमारा मोल है। अब मोल को क्या किससे डिवाइड कर लूं, स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट से। हाइड्रोजन का स्टोशियोमेट्रिक कोफिशिएंट क्या है, थ्री है, तो इसको ओवरऑल हमको थ्री से डिवाइड करना है। तो डिवाइड करने के बाद हमको क्या दिखा, ten into ten raise three divided by ये टू एंड थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। ये टू एंड थ्री क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई होकर के सिक्स मिल जाएगा।
नाउ अब नेक्स्ट आगे कैसे प्रोसीड करें, देखो कई लोग होते हैं ना, ये ये भी एक ट्रिक ही है, आप इसे ना एब्जॉर्ब करो अपने अंदर, सीखो इसको। अब यहाँ पे कुछ लोग क्या होते हैं ना, के रेशियो का डेसिमल में वैल्यू कैलकुलेट करना शुरू करते हैं। Do not do that. आपको क्या जरूरत है के रेशियो का? आपको एग्जैक्ट वैल्यू का जरूरत है क्या? नहीं। के रेशियो का यूज क्या है? के रेशियो का बस इतना सा यूज है कि जिसके लिए के रेशियो सबसे कम होगा वो आपका लिमिटिंग रिएजेंट होगा, बस इतना सा यूज है। तो मुझे क्या करना है, मुझे ये दोनों जो वैल्यू दिख रही है इसमें ढूंढना है कि कौन कम है, किसका वैल्यू कम आएगा। तो मुझे डेसिमल में कन्वर्ट करना जरूरी थोड़ी है। ऐसी मैं नंबर देखा, इन नंबर को देखा तो मेरे दिमाग में एक ख्याल आया कि एक काम कर देना, सेकेंड वाला जो नंबर दिख रहा था इसको फाइव से मल्टीप्लाई भी कर देते हैं, फाइव से डिवाइड भी कर देते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कर सकते हैं हम लोग। ऐसा करने से फायदा क्या हुआ? फायदा हुआ न्यूमरेटर में फाइव इंटू टेन क्या लिख लेता, fifty into ten raise three, ये तो बच्चे न्यूमरेटर मिल गया। Denominator five into six that is thirty, ये डिनोमिनेटर मिल गया। फायदा ये हुआ कि दोनों का न्यूमरेटर सेम हो गया। अब, अब आप देखो तो हाइड्रोजन का डिनोमिनेटर ज्यादा है। अगर हाइड्रोजन का डिनोमिनेटर है तो ऑब्वियसली हाइड्रोजन के लिए के रेशियो क्या आएगा, कम आएगा। That simply indicates कि ये जो हाइड्रोजन था ये आपका क्या है, लिमिटिंग रिएजेंट। हमको डेसिमल नहीं चाहिए, हमको जस्ट वैल्यू कंपेयर करना है यार। कंपेयर करा, मेरा काम हो गया, बस मैं इसी में खुश हूं। असली काम तो इसके बाद ही स्टार्ट होगा। अभी हमको पता चला कि हाइड्रोजन क्या है, हमारा लिमिटिंग रिएजेंट है। अब हमको ढूंढना है कि अमोनिया कितना बनेगा। तो इसके आगे का जो स्टोरी है, देखो अगर आप पहले तो फिर से रिपीट कर रहा हूं, आप बच्चे नहीं रह गए हो, इतना लिखने के साथ साथ आपका भी कॉपी होते रहना चाहिए। आराम से कॉपी पेन बैठ कर बंद करके मूवी देखने नहीं आए हो कि ये सामने बंदा क्या बकवास करता है, चलो डेढ़ घंटे मूवी देख के आते हैं। This is not the way of learning, ये कोई तरीका ही नहीं होता सीखने का। आपको कॉपी भी करना है, यू अगर आपको कोई डाउट है तो आपको तुरंत पूछ भी लेना है, ये सब कुछ साइमल्टेनियस चलता है। तो अगर आपको कोई डाउट है तो you can ask कि हाइड्रोजन लिमिटिंग रिएजेंट कैसे हुआ।
अगर डाउट नहीं है तो फिर मैं इसके आगे मूव कर रहा हूं कि अब मुझे ढूंढना है कि अमोनिया कितना बनेगा, वो कैसे ढूंढा जा सकता है। तो अमोनिया कितना बनेगा इसके, इसको ढूंढने के लिए हमने आपको सिखाया था कि कोई भी प्रोडक्ट कितना बना है that will be only decided by limiting reagent. वो केवल और केवल क्या होगा, लिमिटिंग रिएजेंट से डिसाइड होगा और किसी भी चीज से डिसाइड नहीं होगा। तो चलो देखते हैं। आप क्या करो, लिमिटिंग रिएजेंट को सीधा सीधा प्रोडक्ट के साथ कनेक्ट करो। तो कैसा कनेक्ट करूंगा देखो आप, ये हाइड्रोजन हमारा लिमिटिंग रिएजेंट है और ये प्रोडक्ट है जो मुझे ढूंढना है। दोनों को किससे कनेक्ट करना होता है, स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो से कनेक्ट करना होता है। तो मैं स्टेटमेंट क्या लिखूंगा, मैं बोलूंगा कि थ्री मोल हाइड्रोजन एच टू अगर ये पूरी तरीके से खर्च हो जाता तो टू मोल अमोनिया का फॉर्मेशन हो जाता। ये मैं अभी यहां सॉल्व करने के लिए बोल रहा हूं, आपको मैंने पिछली क्लास में बताया था कि अगर आप स्कूल एग्जाम लिख रहे हो तो आपको पूरी लाइन लिखनी पड़ेगी। क्या लाइन लिखेंगे? On consumption of three mole of hydrogen two mole of ammonia is produced. ये आपको पूरी लाइन लिखनी पड़ेगी। यहां के लिए, मेरे सामने के लिए आप ऐसा लिख सकते हो, चलेगा। थ्री मोल हाइड्रोजन अगर खर्च हो जाएगा आपका तो दो मोल अमोनिया बन जाएगा। अब यूनिटरी मेथड यूज करो कि अगर मेरा वन मोल हाइड्रोजन खर्च होता तो two by three mole ammonia बन चुका होता। आपके पास हाइड्रोजन था टेन केजी, आपने बोला हाइड्रोजन लिमिटिंग रिएजेंट है, मतलब टेन केजी हाइड्रोजन पूरी तरीके से खर्च हो जाएगा और हाइड्रोजन का मोल रहा ये टेन केजी में कितना मोल है, टेन केजी में आपका मोल है five into ten raise three, ये आपका मोल है। Ten into ten raise three divided by two is what, five into ten raise three, that is the mole. तो अगर आपका five into ten raise three mole hydrogen पूरी तरीके से खर्च करना है तो अमोनिया कितना बन जाएगा, two by three into five into ten raise three mole ammonia. ये अमोनिया का क्या मिलेगा, मोल मिलेगा, ध्यान रखना। अगर हाइड्रोजन आपने टेन केजी पूरा खर्च कर दिया तो अमोनिया कितना बनेगा, two by three into five into ten raise three mole ammonia बन जाएगा।
अब अगर आपको मास कैलकुलेट करना है कि अमोनिया का कितना मास बन चुका है, तो ये कैलकुलेट करने के लिए ये भी आपको सिखाया गया था कि यहाँ से अभी आप देख सकते हो कि ये जो फॉर्मूला लिखा हुआ है कि फॉर्मूला क्या था, number of mole equal to mass divided by क्या था, मोलर मास। तो अगर कभी भी आपको मास कैलकुलेट करना है, इस मोलर मास को क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो मास क्या मिल जाएगा, number of mole into molar mass. ये आप याद रखो इसको, कभी भी कभी भी अगर आपको मास की जरूरत पड़ रही है तो आप क्या करोगे, मोल में मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दो। तो मोल तो मिल ही चुका था ना, two by three into five into ten raise three, ये क्या है आपका मोल है। इसको मल्टीप्लाई करना है मोलर मास से। मोलर मास किसका लेंगे, अरे जिसका मास कैलकुलेट करना है उसका मोलर मास लेंगे। अमोनिया में नाइट्रोजन 40 है, 14 है, हाइड्रोजन 1 है, तो अमोनिया का मोलर मास कितना आता है, 17। 14 प्लस 3 is what, 17। लेकिन ये जो मास आया बच्चे आपका, ये आपका मिलेगा ग्राम में, क्योंकि मोलर मास किसमें होता है, मोलर मास ग्राम में होता है। तो अभी तक जो आंसर आया आपका ग्राम में आया। हमने आपको ये भी सिखाया हुआ है और आपको ये ध्यान में भी रखना हुआ है कि अगर क्वेश्चन में आपको जो डेटा दिया जा रहा है, जिस यूनिट में यहाँ दे रहे हैं, फाइनल आंसर भी उसी यूनिट में रिपोर्ट करना रहेगा। अगर आपको क्वेश्चन में केजी में इंफॉर्मेशन दे रहा है तो आप फाइनल आंसर भी केजी में रिपोर्ट करोगे, ग्राम में लीव नहीं करना है। तो ये ग्राम को केजी में कन्वर्ट करने के लिए टेन रेस थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा, तो पहले से जो टेन रेस थ्री है वो कैंसिल हो जाएगा। तो ओवरऑल मेरे पास क्या आ जाएगा, 170 डिवाइडेड बाई थ्री केजी, क्योंकि ये टेन रेस थ्री कैंसिल हो जाता। Five into two is ten, ten into seventeen is one hundred seventy divided by three. इसे आप सिंप्लीफाई करोगे तो 56.67 केजी ये मिलता है और यही आपका फाइनल आंसर होगा। अमोनिया कितना बनेगा, 56.67 केजी। एनी डाउट एनीवन? अगर कोई डाउट है तो बोल दो। फिर से गायब। हाँ नहीं भी नहीं बोलोगे, बड़े पागल लोग हो तुम लोग, कैसे कैसे पागल लोग हो, मुझे पागल करते रहते हो। कोई तो बोल दो। Should I repeat, should I proceed और should I wait till the end of class कि कोई तो रेस्पॉन्ड करेगा? क्या करूँ?
एंड करूँ? ऐसा ऐसा एंड तक ऐसा बैठ के आप मेरा चेहरा देखो, मैं ऐसे ही बैठ के लैपटॉप देख का स्क्रीन देखता हूँ, आराम से बीती जाएँगे एक दो घंटे, फिर एंड में चला जाएगा अपने अपने घर, मजा आएगा। कोई तो बोल दो क्या करूँ। चलो आज ऐसे ही देखते हैं, तुम उधर स्क्रीन देखो, मैं लैपटॉप का स्क्रीन देखता हूँ, क्या पता मुझे कुछ पता चली जाए ऐसी देखते देखते। अच्छा अब तो ये भी भूल गए होगे मैंने पूछा क्या, ये भी भूल गए ना अभी मैं क्या पूछ करके वेट कर रहा हूँ। अरे मैंने पूछा था कि कोई डाउट है अभी तक जितना करा? नहीं, कोई नहीं बोलेगा। गजब ही पका हो यार तुम लोग, मैसेज में लिख रहे हो नो सर, चलो वही ट्रू मान लेते, बाकी तो कोई बोलेगा नहीं। देखो क्वेश्चन अभी एंड नहीं हुआ है, क्वेश्चन में आपको ये भी ढूंढना था कि, अ, अगर कोई बच जाता है तो कितना बचेगा। ऑब्वियसली हमारा हाइड्रोजन क्या था, लिमिटिंग रिएजेंट था, तो हाइड्रोजन तो कुछ बचेगा नहीं, क्योंकि लिमिटिंग रिएजेंट उसी को बोलते हैं जो पूरी तरीके से खर्च हो जाता है, कुछ भी नहीं बचता, तो वो हमारा क्या है, लिमिटिंग रिएजेंट। यहाँ पे नाइट्रोजन क्या होगा, ये हमारा एक्सेस रिएजेंट है, तो डेफिनेटली नाइट्रोजन का कुछ मास क्या हो जाएगा, हमारा बच जाएगा। आपसे क्वेश्चन में ये भी पूछ रहे हैं एनी रिएजेंट लेफ्ट, मतलब कोई रिएक्टेंट अगर बच चुका है तो कितना मास बचा है वो भी आपको बताना है। आपको यहाँ पे एक बेस्ट मेथड बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनना, पता नहीं क्या करोगे सुनने के बाद वो मुझे नहीं मालूम, लेकिन एटलीस्ट जरूरत समझ में आए तो लिख लेना। It is very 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 important. इसके अलावा कुछ भी करोगे तो टाइम वेस्टिंग एंड कैलकुलेशन के चांसेस ज्यादा रहेंगे। तो देखो मैं क्या बोल रहा था कि अगर आपको ये ढूंढना है कि नाइट्रोजन का कितना मास बच गया या एक्सेस रिएजेंट का कितना मास बच गया, to do that we are going to use the mass conservation. पहले तो दिमाग में फीड करो क्या करने के लिए मास कंजर्वेशन लगाना है। कोई भी रिएक्टेंट कितना बच गया वो कैलकुलेट करने के लिए आपको मास कंजर्वेशन लगाना पड़ेगा। That is the best method. करने के लिए आप दूसरे तरीके से भी आंसर ला सकते हो, नो डाउट हो सकता है, लेकिन उसमें कैलकुलेशन ज्यादा रहेगा और गलतियाँ होने के चांसेस ज्यादा रहेंगे। If you want to find कि हमारा कितना रिएक्टेंट, एक्सेस रिएजेंट कितना बच गया, best method is mass conservation. How to apply that, चलो देखते हैं। Total mass, total mass before starting of reaction, before starting of reaction. अब देखो रिएक्शन स्टार्ट होने से पहले हमने क्या काम करा, हमने नाइट्रोजन लिया 50 केजी, हाइड्रोजन लिया 10 केजी, तो यही तो हमने लिया रिएक्शन स्टार्ट होने से पहले, और कुछ मेरे पास था ही नहीं रिएक्शन स्टार्ट होने से पहले। तो मैं क्या लिखूँगा, mass of nitrogen plus mass of hydrogen. तो मास ऑफ नाइट्रोजन कितना 50 एंड मास ऑफ हाइड्रोजन कितना 10, टोटल कितना 60 केजी। हाँ मिल गया भाई, ये, ये वो वाला मास है जो रिएक्शन स्टार्ट करने से पहले मेरे पास था। अब मैं आपको क्या बोल रहा हूँ कि मास कंजर्वेशन क्या होता है, स्टार्टिंग का mass equal to final mass. तो अब मैं क्या लिखूँगा, total mass before starting the reaction, ये तो लिख लिया मैंने। अब क्या लिखूँगा, total mass, total mass at the end of reaction, at the end of reaction. जब ये रिएक्शन रुक जाएगा ना, एंड हो जाएगा ना, वो टाइम पे आपको टोटल मास लिखना है। कैसे लिखे भाई, तीन ही लोग तो थे यहाँ पे, कौन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, अमोनिया। अब रिएक्शन प्रोसीड हो चुकी है, तो रिएक्शन स्टार्ट हो चुका है, तो वहाँ अमोनिया भी बन गया होगा। तो अब मैं जो टोटल मास एंड का लिखूँगा उसमें लिखूँगा mass of nitrogen plus mass of hydrogen plus mass of ammonia. ये मेरे दिमाग में आना चाहिए क्योंकि अब तक तो अमोनिया भी बन चुका है। लेकिन बाद में मुझे रियलाइज हुआ कि यार ये तो हाइड्रोजन हमारा लिमिटिंग रिएजेंट था, अगर हाइड्रोजन हमारा लिमिटिंग रिएजेंट था, ये तो पूरी तरीके से खर्च हो गया, ये तो बचा ही नहीं होगा फिर तो।
मतलब हाइड्रोजन क्या लिखना है? जीरो लिखना है। अब मास ऑफ नाइट्रोजन ही हमको कैलकुलेट करना था, हाइड्रोजन जीरो था, अमोनिया कितना बना है वो हमने पहले ही कैलकुलेट कर लिया, कितना? 56.67। तो अब क्या होगा, ये दोनों मास क्या रहेंगे? इक्वल रहेंगे, क्योंकि मास कंजर्वेशन यही तो होता है, mass can be created not destroyed. तो स्टार्टिंग का जो टोटल मास है वो फाइनल के टोटल मास के बराबर आएगा। तो मैं क्या लिखूंगा, 60 is equals to mass of nitrogen plus 56.67। तो सिंपली मिल गया ना यार एक लाइन में, मास ऑफ नाइट्रोजन कितना, 60 माइनस 56.67। हाँ बस यही आंसर है, 3.34 केजी, 3.43, 34। ये, ये आपको आंसर मिल जाएगा इतना केजी। एनी डाउट एनीवन? किसी को कोई डाउट है? वापस से आप बोलोगे नहीं, आप तो महान आदमी लोग हो, इतने थॉटफुल पर्सन हो कि आपके अंदर से आवाज कैसे आएगी, बिजी आदमी लोग हो। एनी डाउट एनीवन? नहीं सर से कोई नहीं बोलेगा। Very good. Next एक और क्वेश्चन दे रहा हूं, सिमिलर कॉन्सेप्ट रहेगा, रिएक्शन भी मेंशन रहेगा। I want right,
sir last में डाउट है सर थोड़ा।
कहां पे डाउट है?
सर रेड, रेड इंक से जहाँ से लिखा है सर।
नहीं समझ में आया आपने क्या बोला।
सर रेड इंक से जहाँ से लिखा है सर।
अच्छा, रेड इंक से जो लिखा हुआ, अच्छा ठीक है, ठीक, समझिए। मैं ये बोल रहा था, देखिए हमको क्या यूज करना है, मास कंजर्वेशन यूज करना है। तो मास कंजर्वेशन में हमने क्या बोला, total mass before starting the reaction, जो कि स्टार्टिंग में हमारे पास क्या रहेगा, केवल रिएक्टेंट रहेंगे। तो रिएक्टेंट में कौन, नाइट्रोजन हाइड्रोजन, वो हमने 50 10 ऐड करके क्या कर लिया बच्चे, 60 लिख लिया। ये टोटल मास हो गया बिफोर रिएक्शन। अब मैं क्या बोल रहा हूं कि अब मैं कैलकुलेट करूंगा टोटल मास आफ्टर रिएक्शन, या फिर यूं कह लो total mass at the end of reaction.
तो देखो वहाँ पे मान लो हमने किसी कंटेनर में रिएक्शन कराया हुआ है, तो कंटेनर में स्टार्टिंग में हमने क्या लिया, इसके अंदर हमने स्टार्टिंग में नाइट्रोजन हाइड्रोजन लिया था। तो रिएक्शन जब भी स्टार्ट होगा तो एक्स्ट्रा कौन आएगा, एक्स्ट्रा अमोनिया आएगा। अभी तो रिएक्शन हमने लिख भी दिया था। तो एट द एंड ऑफ जो रिएक्शन है टोटल मास अगर लिखना होगा तो मैं सबका मास लिखूँगा। चलो नाइट्रोजन भी ऐड कर लेता हूँ, हाइड्रोजन भी ऐड कर लेता हूँ, जो बनेगा अमोनिया वो भी ऐड कर लेता हूँ। तो वही मैंने यहाँ पे लिखा था, mass of nitrogen plus mass of hydrogen plus mass of ammonia. But हमको एक इंफॉर्मेशन तो पहले से था ना कि हाइड्रोजन क्या है, लिमिटिंग रिएजेंट है। और लिमिटिंग रिएजेंट के बारे में आपको बोला जा चुका है कि लिमिटिंग रिएजेंट वो रिएक्टेंट होता है जो रिएक्शन के एंड में पूरी तरीके से खर्च हो जाता है, उसमें कुछ भी नहीं बचता। मतलब अगर हाइड्रोजन आपने 10 केजी लिया हुआ है तो वो 10 केजी पूरा खर्च हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा। इसलिए मैंने बोला कि हाइड्रोजन का मास कितना लिखूँगा मैं, जीरो लिखूँगा। क्यों जीरो लिखूँगा? क्योंकि हाइड्रोजन ही हमारा लिमिटिंग रिएजेंट था। Plus mass of nitrogen, mass of nitrogen ही तो हमको कैलकुलेट करना था, तो इसको मास ऑफ नाइट्रोजन ही रहने दिया। मास ऑफ अमोनिया हमने ऑलरेडी कैलकुलेट करा हुआ है, ठीक है। मास ऑफ अमोनिया कितना बनेगा at the end of reaction वो हमने कैलकुलेट करा तो हमें कितना मिला, 56.67 केजी मिला था, वो वैल्यू हमने रख दिया। अब आप बताओ मास कंजर्वेशन क्या होता है? मास कंजर्वेशन होता है टोटल मास स्टार्टिंग में और टोटल मास एंड में, ये दोनों क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। इसी को तो मास कंजर्वेशन बोलते हैं हम लोग। तो टोटल मास स्टार्टिंग का कितना, 60 केजी, वो यहाँ पे हमने लिखा 60 केजी। और एंड का टोटल मास कितना, आप देखो नाइट्रोजन का मास एंड 56.67 जो कि अमोनिया का मास है, हाइड्रोजन तो जीरो ही है। तो यहाँ से मास ऑफ नाइट्रोजन क्या मिल जाएगा, 60 माइनस 56.67 केजी, that is 3.33 या 3.33, और वही फाइनल आंसर होगा। अभी भी डाउट है?
नो सर, क्लियर हो गया।
ओके, कोई और भी है जिसको डाउट है? नहीं, ठीक है, ओके।
तो मैं क्या बोल रहा था, मैं आपको ये बोल रहा था, देखो आज तो मुझे बहुत पकाए हो यार, अब इतना पकाए हो तो एक काम करता हूं मैं कि एकदम से मिलता जुलता कॉन्सेप्ट रहेगा। एक और क्वेश्चन देता हूं, उस क्वेश्चन का राइट आंसर मुझे चाहिए, ठीक है? आपके बैच से मुझे राइट आंसर चाहिए, नहीं तो बेटा इधर लैपटॉप से उधर मैं पहुंच जाऊंगा, ध्यान रखना, ठीक है? चलो शुरू हो जाओ। ये क्वेश्चन है आपके सामने, आप इस क्वेश्चन को ट्राई करो एक बार। आपको इन इन केस अगर आपको क्वेश्चन समझने में तकलीफ है तो आप बिल्कुल पूछ सकते हो, मैं क्वेश्चन भी एक्सप्लेन कर दूंगा, बट आंसर तो यार आपको ही बताना है। अब आप ट्राई करो और फाइनली मुझे करेक्ट आंसर चाहिए आज। ध्यान रहे जो चैप्टर आप पढ़ रहे हो it is the backbone of physical chemistry. ये कमजोर हो गया तो फिजिकल केमिस्ट्री कमजोर हो जाएगा। अगर आपको क्वेश्चन समझने में तकलीफ है you can ask, मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप तो कुछ तो बोलते ही नहीं हो, मुझे तो पहले यही नहीं समझ में आता मैं क्या करूँ। ऑनलाइन क्लास लेना is much difficult than offline. चिल्ला चिल्ला के पागल हो जाते हैं हम लोग तो। आप हो के आराम से चिल मारते हो बैठ करके। ओके, मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, क्वेश्चन एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं कि 4.8 gram of oxygen is used to burn 0.15 mole of iron. बड़ा आसान सा क्वेश्चन। बोले भाई देखो मेरे पास एक ऐसा मान लो कंटेनर है और ये कंटेनर में यहाँ पे हमने आयरन ले रखा है, ठीक है, आयरन ले रखा है, ऑक्सीजन भी है इस कंटेनर में और हमने आग लगा दी।
टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया। तो ये आयरन और ऑक्सीजन आपस में रिएक्ट करना शुरू कर दिया। बोल रहे हैं कि आपका जो ऑक्सीजन है वो 4.8 केजी हमने ले रखा है और इस आयरन का 0.15 मोल ले रखा है। अब आप इसको ध्यान रखना कि एक जगह मोल दिया हुआ है और एक दूसरी जगह केजी दिया हुआ है। कोई बात नहीं, देने दो, क्या फ़र्क पड़ता है।
सर 4.8 ग्राम किया।
बोल रहे कि अगर ऐसा अगर ऐसा ऐसा चीज़ हमने लिया हुआ है तो आप बताओ कि ये प्रोडक्ट कितना बनेगा। पहला क्वेश्चन था। क्या आप बताओ कि ये Fe2O3 ferric oxide कितना बनेगा, पहले ये बताओ। उसके बाद आपसे पूछ रहे हैं कि अगर इनमें से कोई रिएक्टेंट बच जाता है तो कितना बचेगा, वो भी बता दो। मतलब आप जैसा पिछला क्वेश्चन करे थे बिल्कुल वैसे ही, बट पिछले
सर 4.8 ग्राम किया सर।
हाँ four point four point eight, sorry, अच्छा ग्राम में दिया हुआ है, sorry sorry, that is four point eight gram, right right, KG नहीं है, ग्राम है, ग्राम है, it is four point eight gram. तो अब आप ट्राई करो एक बार, बिल्कुल वैसे ही है बच्चे, जैसा आपने पिछला क्वेश्चन करा वैसे ही। आप ये चीज समझो कि आपको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस क्यों कराई जा रही है, सिमिलर क्वेश्चन क्यों लिए जा रहे हैं। रीजन है कि जिस टाइप के क्वेश्चन आप देख रहे हो आपको एग्जाम में इससे मिलता जुलता क्वेश्चन फेस करने को आएगा। तो अगर मेरा दिमाग इधर ही काम नहीं कर रहा तो एग्जाम में कैसे काम करेगा? सुपर पावर थोड़ी है अपने अंदर। और रट्टा मार के कोई फायदा नहीं आ गया। अच्छा, किसी के दिमाग में ऐसे चलता है क्या, क्या फर्क पड़ता है, सर ने पचास क्वेश्चन कराए, सौ क्वेश्चन कराए एक चैप्टर में, सारे रट्टा मार लूँगा, बेटा कोई फायदा नहीं है, एग्जाम में कुछ और आएगा, ऐसा क्वेश्चन आएगा जिसका ना तो तुम नंबर देखे रहे होगे, ना हो सकता है रिएक्शन भी दूसरा रहे, फिर क्या करोगे, फिर कौन सा पावर लगाओगे, फिर वहाँ कौन बनेगा करोड़पति का उधर चलेगा फीस। <laughs> चलो आप ट्राई करो and try to give the right answer. थोड़ी सीरियसनेस ले आओ बच्चे पढ़ाई में, इतना ढीलापन नहीं चलता।
सबसे गड़बड़ बात ये लगता है कि हमको पता ही नहीं चलता तुम क्या कर रहे हो। मैं अकेले बैठ के बोर हो रहा होता हूँ, स्क्रीन देख रहा होता हूँ, पक जाता हूँ, और तुम लोग बोलते ही नहीं। गलत बात है ये। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ओके। सबसे पहला काम क्या रहेगा बच्चे? लिमिटिंग रिएजेंट ढूंढना रहेगा। लिमिटिंग रिएजेंट कौन है? ऑक्सीजन और आयरन। अभी पता चल जाएगा आप राइट डायरेक्शन में हो या नहीं। कोई तो बता दो यार, चैट में तो लिख ही रहे हो। आशिक के अलावा कोई और है जो बता सके कि which one is the limiting reagent, iron और ऑक्सीजन? मैंने अभी अभी आपको यही सिखाया था शायद कि अगर दो रिएक्टेंट और दोनों का इंफॉर्मेशन दिया हुआ है तो वहाँ पे कॉन्सेप्ट तो बच्चे लिमिटिंग रिएजेंट का ही लगेगा। That is for sure. Anyone who can tell which one is going to be the limiting reagent, iron or oxygen? O2. Mehrul, it is O2. अच्छा, मैं तो ऐसे ही बोल रहा था, ऑक्सीजन आपने सीरियसली ले लिया क्या? ऑक्सीजन को भी बोलना शुरू कर दिया लिमिटिंग रिएजेंट। मेरे ख्याल से ऑक्सीजन लिमिटिंग रिएजेंट नहीं है, लिमिटिंग रिएजेंट तो आयरन है। पहली जो गलती कर रहे हो आप लोग, लिमिटिंग रिएजेंट कैलकुलेट करने में ही गलती हो रही है आपसे। फिर से लिमिटिंग रिएजेंट कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या था वो याद करो जरा। तो लिमिटिंग रिएजेंट फाइंड आउट करने का तरीका था हमारा के रेशियो। भाई ये फॉर्मूला बताते बताते एक दिन में पक्का पागल हो जाऊँगा। के रेशियो क्या था? Number of mole taken divided by molar mass, ये फॉर्मूला था। तो ठीक है ठीक है, आयरन का तो मोल आपको पहले ही दे रखा है कितना, 0.15, ये तो पहले ही मोल दे रखा है, दिमाग नहीं लगाना। लेकिन अगर मुझे O2 का मोल चाहिए तो कैलकुलेट करना पड़ेगा। कैसे? मास दिया था, मास, तो mass divided by molar mass. O2 का मोलर मास कितना, 32। सॉल्व करके देख लो, ये भी 0.15 आता है। मोल तो कैलकुलेट करना पड़ेगा यार। तो दोनों का मोल क्या आता है, इक्वल आता है। तो अब आप देखो सर, के रेशियो आयरन 0.04 एंड ऑक्सीजन 0.04। अच्छा आप देखो, मैं, मैं भी वही कर रहा हूं, आप देखो ऑक्सीजन का भी मोल सेम आता है, 4.8 डिवाइडेड बाई 32 आप करोगे ना बच्चे तो 0.15 ही आता है। अब के रेशियो कैलकुलेट करो ना, अब के रेशियो कैलकुलेट करो आप। तो अगर मैं आयरन के लिए कैलकुलेट करूंगा तो आयरन का मोल कितना, 0.15, आयरन का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 4, एंड O2 के लिए मोल कितना, 0.15, O2 का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 3। अरे ये तो इसमें डेसिमल में फिर से आप कैलकुलेट करने लग गए थे क्या? डेसिमल नहीं कैलकुलेट करना था ना बच्चे। देखो न्यूमरेटर सेम है, आयरन का डिनोमिनेटर ज्यादा है, तो अगर डिनोमिनेटर ज्यादा करोगे तो ओवरऑल वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो जिसका के रेशियो कम होता है वही लिमिटिंग रिएजेंट होता है। कहाँ डिफिकल्ट है यार, तो बड़ा आसान सा काम था। अच्छा उमर आंसर बता रहे हो 12 ग्राम, करेक्ट है बच्चे, आपका 12 ग्राम करेक्ट है। आप ये बताओ कि आयरन और ऑक्सीजन कितना बचेगा, आप ये भी बता लो। तो सबको क्लियर है क्या? कोई ऐसा बंदा जिसको थोड़ा भी डाउट है लिमिटिंग रिएजेंट में? क्योंकि ये तो फिक्स है कि आयरन हमारा लिमिटिंग रिएजेंट होगा ना कि ऑक्सीजन, ये तो पक्की बात है। एनी डाउट एनीवन? ए हाँ नहीं बोल दो यार, पकाओ नहीं, फ्रस्ट्रेट कर देते हो तुम लोग।
कुछ बोलते ही नहीं। अच्छा ओके, कोई डाउट नहीं है। तो फिर आगे बढ़ते हैं। Iron is going to be the limiting reagent, so now I need to calculate कि हमारा Fe2O3 कितना बनेगा। ध्यान रहे आयरन हमारा लिमिटिंग रिएजेंट है। तो आपको मैं क्या सिखा रहा था पिछले क्वेश्चन में, यही सिखा रहा था कि जो लिमिटिंग रिएजेंट है इसको प्रोडक्ट से कनेक्ट करो थ्रू the stoichiometric coefficient. तो मैं क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा 4 मोल आयरन अगर मेरा खर्च हो जाता तो डेफिनेटली 2 मोल Fe2O3 का फॉर्मेशन हो जाता, ऐसा हो जाता। आपके पास आयरन कितना है? आपके पास आयरन है 0.15, आयरन लिमिटिंग रिएजेंट है तो 0.15 मोल पूरा खर्च करना है। अच्छा, तो पहले अगर 1 मोल ले आता आयरन, 1 मोल खर्च करता तो two by four that is one by two mole Fe2O3 form हो जाता, प्रोड्यूस हो जाता। हमने कितना खर्च करना है? हमें 0.15 मोल आयरन खर्च कर देना है क्योंकि वही लिमिटिंग रिएजेंट। तो 0.15 divided by 2 mole iron Fe2O3, sorry ferric oxide Fe2O3, ये आपका बन जाएगा, ये प्रोड्यूस हो जाएगा। तो बच्चे एक बार आपको मा-, मोल मिल गया तो मास तो कैलकुलेट कर ही सकते हैं ना। अभी सिखाया था कुछ देर पहले, मास क्या होता है? Number of mole into molar mass. तो मोल तो हमें मिल ही गया है। अभी फोकस किस पे करें? अभी फोकस करें मोलर मास पे कि Fe2O3 का मोलर मास कितना होगा। तो देखो आयरन एटॉमिक मास कितना 56, कितना आयरन है मेरे पास 2 है, प्लस ऑक्सीजन कितना 16, कितना ऑक्सीजन है 3। तो 56 into 2 is 112 and 16 into 3 is 48। Total add करके पता नहीं कैसे 160 आ जाता है। तो मोलर मास कितना हो जाएगा 160 ग्राम। So you just multiply it ना, 0.15 डिवाइडेड बाई 2 इंटू 160, और ये जिस दिन आपसे सॉल्व हो गया उस दिन आंसर 12 ग्राम आ जाता है। अगर मान लो मल्टीप्लाई डिवाइड भी ना हुआ तो बड़ा लफड़ा है यार, है ना। उमर आपका ये आंसर गलत है बच्चे, एक बार फिर से आप ट्राई करो। 0.015 कहाँ से आप कैलकुलेट करे हो? 0.015 ग्राम तो नहीं बचता है।
कुछ ज्यादा बचता है। ठीक है, आप एक बार ट्राई करो फिर से, हम लोग भी आ ही रहे। तो यहाँ तक किसी को कंफ्यूजन है क्या कि फेरिक ऑक्साइड कितना बचेगा, कितना बनेगा? 12 ग्राम बनेगा। Any doubt, any confusion, anyone? नहीं, ओके, यहाँ तक क्लियर है। तो देखो अब हमको वापस से क्या ढूंढना है, अब हमको ढूंढना है कि हमारा जो रिएक्टेंट है उन रिएक्टेंट का कितना कितना मास बच गया होगा at the end of reaction. तो मैंने आपको क्या बोला अभी पिछला वाला जब क्वेश्चन कर रहे थे तो मैंने आपको यही समझाया कि किसी भी रिएक्शन में रिएक्टेंट का कितना मास बच गया, रिएक्ट नहीं करा, जो बचा हुआ मास है वो कैलकुलेट करने के लिए हम लोग हमेशा और हमेशा मास कंजर्वेशन का इस्तेमाल करेंगे। उसके लिए वही लाइन फिर से लिखूँगा, total mass before starting the reaction, total mass before reaction, reaction होने से पहले टोटल मास किसका लिखूँगा? अब देखो रिएक्शन होने से पहले किसका मास लिखेंगे? ऑब्वियसली रिएक्टेंट का लिखेंगे। रिएक्शन होगा तब तो प्रोडक्ट बनेगा ना। तो यहाँ पे मास किसका लिखूँगा? Mass of iron plus mass of O2। अब बच्चे मास ऑफ आयरन हमको नहीं दिया, मास ऑफ O2 दे रखा है डायरेक्टली, कितना? 4.8 ग्राम। हमको कहीं ना कहीं से मास ऑफ आयरन कैलकुलेट करना पड़े। हमको क्या दिया था? हमको number of mole of iron दिया था। कितना दिया था? 0.15 मोल दिया था। तो मास क्या होता है? Number of mole into molar mass. फिर से वही लिखूँगा, मोल कितना? 0.15, ऐसा मोल। हाँ, अब आयरन का, केवल आयरन का मोलर मास कितना बोलना होगा? 56 ग्राम पर मोल। कितना आंसर आ जाएगा? 8.4 ग्राम। आप मल्टीप्लाई करो, 8.4 ग्राम। तो अब मैं आयरन का मास लिख लूँगा 8.4 ग्राम। अब टोटल मास ऐड कर लो, इट इज 13.2 ग्राम। ये आपको मिल जाएगा टोटल मास 13.2। ये तो मिल गया total mass before starting the reaction, total mass is 13.2 gram. अब हम क्या करें? अब टोटल मास कैलकुलेट करेंगे आफ्टर रिएक्शन।
Total mass at the end of reaction, जब भी रिएक्शन एंड करा होगा, at the end of reaction, तो टोटल मास कैसे कैलकुलेट करें? अब देखो, अब समझना जरा। आपको बोला गया कि भाई आपका जो आयरन है वो तो लिमिटिंग रिएजेंट है। चलो मैं एक मिनट के लिए सारा ही लिख लेता हूं। क्या क्या लिख सकता हूं? मास ऑफ आयरन लिख सकता हूं, मास ऑफ ऑक्सीजन लिख सकता हूं, मास ऑफ फेरिक ऑक्साइड लिख सकता हूं। इन सबको ऐड करूंगा तो फाइनल टोटल मास मिल जाएगा। लेकिन बाद में हमको रियलाइज हुआ भाई आयरन तो लिमिटिंग रिएजेंट था ना, तो अगर आयरन आपका लिमिटिंग रिएजेंट है ये तो जीरो बचा होगा, ये तो बचेगा ही नहीं, ये तो पूरा खर्च हो जाएगा। अब मास ऑफ O2 जो बच गया है वही तो चाहिए हमको, एंड Fe2O3 जो बना हुआ है that is how much, thirteen point, sorry, uh, कितना बना हुआ था, 12 ग्राम, that was 12 ग्राम जो अभी हम लोगों ने कैलकुलेट करा था कि Fe2O3 कितना बना, 12 ग्राम। तो ये फाइनल मास हो गया, ये स्टार्टिंग का मास हो गया। According to law of conservation of mass ये दोनों क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। तो 13.2 should be equal to mass of O2 left plus mass of ferric oxide formed. तो O2 कितना बच गया बच्चे, 1.2 ग्राम बच गया। यही आंसर है। एनी डाउट एनीवन? जल्दी से रेस्पॉन्ड करेंगे, कोई पकाएगा नहीं, पकाना अलाउड नहीं है। बहुत पकाते हो तुम लोग। एनी डाउट एनीवन? नहीं, नो, ओके। चलो आपको ना एक कहानी सुनाते हैं। मैं बहुत पढ़ लिया, पढ़ पढ़ के ना दिमाग पागल हो जाता है। नहीं, आपको एक कहानी सुनाते हैं आज, फिर उसके बाद देखेंगे क्या करना है। देखो, आप पहली चीज की जिस जर्नी पे निकले हो, आ, मेडिकल का एग्जाम या इंजीनियरिंग का एग्जाम, साथ में बोर्ड का एग्जाम, पहली चीज तो ये जर्नी आपका छोटा नहीं है, ये 2 साल की जर्नी है। एंड अभी ये जर्नी स्टार्ट हुए हार्डली 1 महीने हुए।
आप ऐसा समझो कि जब स्टार्ट हुआ था, अगर वो सेम डे में, इवन मैं भी आया था तो मैंने भी आपकी एनर्जी देखी थी, तो स्टार्टिंग में अगर आपसे पूछा जाता कि भाई बताओ मतलब जेई में क्या करना चाहते हो या नीट के एग्जाम में क्या करना चाहते हो, सर मैं तो एकदम फोड़ फाड़ ही दूँगा, मतलब टॉप रैंक रैंकर बनूँगा, मैं तो रैंकर बनूँगा। ये वाला थॉट किसी एक के अंदर नहीं, सबके अंदर रहा होगा। अब तो मुझे मतलब डॉक्टर बन ही जाना है, इंजीनियर बन ही जाना है at the end of two year. लेकिन एक बात बताओ, वो टाइम तो बहुत इंटरेस्ट था, बहुत एनर्जी थी, अभी क्या हो गया एक महीने में? दो साल का जर्नी है यार, अभी तो एक महीने भी अच्छे से नहीं गुजरे, अभी से एनर्जी डाउन होने लगा तो कैसे काम चलेगा? एंड और भी एक दो चीजें, चलो एक और कहानी सुना। मान लो आ, आपको ना ऑप्शन दिया जाए कि चलो घूम के आते, एक ट्रिप मार करके आते हैं गोवा का। सब तुरंत से एक्साइटेड हो गए, हाँ हाँ चले बड़ा मजा आएगा, गोवा जाने में बड़ा मजा आएगा और उधर जाकर के बहुत मस्ती करेंगे। मतलब माइंड तुरंत से फ्लक्चुएट करता है, अरे वाह क्या मजेदार चीज बताए। लेकिन अगर आपको बोला जाए आपको पुनः गोवा जाना तो है लेकिन बाई कार जाना है, फिर माइंड सोचेगा हाँ तो भी चलेगा चलो। लेकिन आपको एक फैक्ट बताऊँ, आप कार से निकलो अपने प्लेस से, कार से गोवा के लिए निकलो, एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, जाने में तो कम से कम फोर्टी एट आवर्स के आसपास तो लगेंगे ही। तो आप ना मतलब चार पाँच घंटे में ही पक जाते हो। क्या इतना ही एनर्जी थी जिसमें आपको मजा आने वाला था, उसमें भी आप बोर हो सकते हो? तो that is not your destination. Destination ऐसा होना चाहिए ना, एनर्जी और एक्साइटमेंट खत्म नहीं होना चाहिए। खत्म हो गया तो फिर आपने डेस्टिनेशन गलत चूज करा है, नहीं फिर वो गलत चूज कर लिया आपने। आप ऐसा चीज सेलेक्ट करो जिसमें एनर्जी और excitement throughout the journey बना रहे, फिर मजा आए। आपने अगर एक बार चूज कर लिया ना कि आपको इंजीनियरिंग या मेडिकल कर ही लेना है और टॉप रैंक लेकर के रहना है, और ये जर्नी दो साल की है, आप एक महीने में बोर हो जाओ, नहीं, फिर तो बड़ा मुश्किल है यार। फिर जर्नी काटना आपका मुश्किल हो जाएगा, एंड में क्या अचीव करेंगे वो तो बहुत दूर की चीज हो जाएगी। तो जर्नी को आप इंटरेस्टिंग बनाओ, और इंटरेस्टिंग एक ही तरीके से बनेगा। देखो अगर आप देखो, एक एक और फैक्ट बताता हूं। मान लो कई बार आपने भी फील करा होगा कि जिस दिन आप खुद से घर पे पढ़ाई करके आते हो किसी भी सब्जेक्ट में, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ, किसी भी, उस दिन आपको क्लास करने में अलग ही सुकून मिलता है, अलग ही मजा मिलता है। लेकिन जिस दिन आप पढ़ करके नहीं आते हो ना, एक एंजाइटी रहती है दिमाग में, फ्रस्ट्रेशन रहता है यार कब एंड होगा, कब जाएंगे, कब खत्म होगा। तो अगर आप इस थॉट से जर्नी ले रहे हो कि आप रोज ही ये सोच रहे हो कि ये कब एंड होगा, क्लास कब एंड होगा, तीन घंटे का क्लास कब खत्म होगा, डेढ़ डेढ़ घंटे का, उसके बाद मैं खाली होऊंगा तो सोऊंगा, खेलूंगा, पता नहीं क्या करूंगा। नहीं, आप अपनी जर्नी से भटक चुके हो। आपका ये जर्नी था ही नहीं, जाना था गोवा, पहुंच जाओगे किसी ऐसे जगह जहां आप कभी जाना भी नहीं चाहते। ठीक है, ऐसा वाला सीन हो जाएगा। तो ये मत करो, जहां जाना है वहीं जाओ, पूरी एनर्जी और एक्साइटमेंट के साथ जाओ, एंजॉय करते हुए जाओ। और एंजॉय करने का ना, यहाँ पे ये जो हम जिस जर्नी में है हम लोग, इसको एंजॉय करने का एक ही ऑप्शन है, पढ़ के आओ, पढ़ के आओ। और टीचर से ऐसे क्वेश्चन पूछो, टीचर कंफ्यूज, ऐसा करो फिर मजा आए। आप क्वेश्चन ही ना पूछोगे, आप हाँ नहीं नहीं बोलोगे तो टीचर क्या है, कोई मतलब नहीं। मतलब ऐसा मैंने बहुत सारा सीन देखा है कि अगर आप इंटरेस्ट नहीं ले रहे हो ना, टीचर कितना फोर्स करेगा, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने। फाइनली जब टीचर को ये रियलाइज हो जाएगा यार ये पढ़ना ही नहीं चाहता, मैं बेकार में एनर्जी वेस्ट कर रहा हूं, तो टीचर क्या करेगा, वो भी एफर्ट डालना बंद कर देगा। Yes, this is the fact, because at the end यार टीचर भी तो ह्यूमन बीइंग ही है ना, भगवान थोड़ी है। उसको जब सामने से रेस्पॉन्स मिलेगा ही नहीं, उसको लगेगा कि यार हम पता नहीं किससे बातें कर रहे, पता नहीं ये पढ़ना ही नहीं चाहता, मैं जबरदस्ती इसको पढ़ा रहा हूं। वो एक्साइटमेंट, वो एनर्जी नहीं रहेगी, फिर पढ़ने पढ़ाने में मजा नहीं आएगा।
पढ़ने पढ़ाने में जर्नी का मजा तभी है जब आप इंटरेस्ट दिखाओ, आप चैलेंज दो टीचर को, आप अपने तरफ से क्वेश्चन लेकर के आओ और ऐसी रैंडमली पूछ लो क्लास में, टीचर कंफ्यूज हो जाए, ऐसे क्वेश्चन पूछो टीचर को पढ़ना पड़ जाए, फिर मजा है यार। ऐसे थोड़ी कि टीचर आया अपने मन से दो चार क्वेश्चन लिया, कुछ भी बकवास करे चला गया। ए, वैसे थोड़ी आता है मजा। वैसे हमको सीखने में तो आपको सीखने को बहुत कम मिलेगा, ये वो तो आएगा अपना कहानी सुना के चला जाएगा, उसको दस सालों से कहानी सुनाया जा रहा है, एक साल और कहानी सुना देगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन एक्साइटमेंट और मजा तब आता है जब स्टूडेंट मजे लेता है, ठीक है। सारा कुछ डिपेंड करता है स्टूडेंट को। तो कुछ समझ में आया मैं क्या समझा रहा था, या फिर ये भी समझ में नहीं आया? जल्दी बोलो, हाँ नहीं बोलो यार, तो पता चले मुझे।
Yes sir. Yes sir.
हाँ, तो जर्नी थोड़ा एक्साइटिंग बनाओ यार, जर्नी, जर्नी को बोरिंग मत बनाओ, मजा नहीं आएगा फिर, मैं बोर हो जाऊँगा फिर, बोर हो जाऊँ। अच्छा, टीचर जब बोर हो जाता है ना तो उसके अंदर से हंड्रेड परसेंट आउटपुट नहीं आ सकता, ये मैं बता रहा हूँ। जब टीचर को लगता है अरे भाई ये स्टूडेंट, ये बैच में ऐसे स्टूडेंट है जो मुझे क्वेश्चन पूछ पूछ करके पागल कर देते हैं, तो टीचर भी पढ़ के आएगा, फिर एक अलग मजा आता है। तो आप ऐसा करो, ऐसा करो, हर एक सब्जेक्ट में करो, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछो टीचर का दिमाग घूम जाए, मजा आए फिर उसके बाद तो पढ़ने का मजा है। चलो आगे चलते हैं। ये जो सामने दिख रहा है परसेंटेज प्योरिटी, पहले तो आप इसे कॉपी कर लो, फटाफट कॉपी करो परसेंटेज प्योरिटी, एंड then समझने का कोशिश करते हैं कि परसेंटेज प्योरिटी कब यूज करना है। और डायरेक्टली परसेंटेज प्योरिटी हेडलाइन लिख करके आप ये, ये, ये फॉर्मूला लिख, फॉर्मूला लिख लो। और फॉर्मूले में थोड़ा सा करेक्शन है, यहाँ पे थोड़ा कुछ ऐसा लिख दिया गया है जिसमें आप कंफ्यूज हो सकते हो। ये इम्प्योर मास मत लिखना, तो आप कंफ्यूज हो जाते हो। और रिएक्टेंट भी मत लिखना, केवल प्योर मास लिखो। Pure mass divided by total mass, total mass containing, containing impurity, ऐसा लिखो आप। तो अभी ठीक है, अभी, अभी ये फॉर्मूले से कंफ्यूजन नहीं होगा। टॉपिक हेडलाइन लिखो, फॉर्मूला लिखो, फिर मैं आपको समझा रहा हूं कि आपको क्या ये बोलना चाहते हैं फॉर्मूले में और कैसे यूज होगा। देखो, मान लो कि ये जितने मेटल्स हैं ना, like iron, silver, gold, copper, ये सब क्या होते हैं, माइनिंग करके निकाले जाते हैं, जमीन के अंदर से खोद के निकाले जाते हैं।
कंसिस्टेंसी, यस यस डियर, कि कंसिस्टेंसी भी बहुत ज्यादा रोल प्ले करता है। यही तो मैं आपको समझा रहा था कि आप जिस दिन पढ़ के आते हो ना, उस दिन क्लास में पढ़ने का मजा कुछ और है। जिस दिन आप पढ़ के नहीं आते हो ना, आपके चेहरे पे फ्रस्ट्रेशन दिखता है, और उस दिन आप बस यही, यही अंदर में थॉट ही चल रहा होता है। मतलब डेढ़ घंटे की क्लास है तो आधे घंटे तक तो दिमाग में यही थॉट चलता है कि ये पकाना कब बंद करेगा और कब जाएगा कि हम आजाद हो जाए। तो ये वाले थॉट से थोड़ी अपनी जर्नी कंप्लीट होने वाली है यार। फिर वही है, जाना होगा कहीं और, पहुँच कहीं और जाएँगे, वो वाला लफड़ा हो जाएगा। तो आप कंसिस्टेंटली अगर पढ़ोगे ना तो कंसिस्टेंटली आपका जो क्लास है वो बहुत अच्छा जाएगा, मजा आएगा फिर उसके बाद। तो I was explaining the percentage purity कि कब इस्तेमाल करना है, कहाँ इस्तेमाल करना है। तो मैं आपको बोल रहा था कि जितने ये मेटल्स हैं, नॉन मेटल्स है, ये एक्चुअली हम लोग क्या कर रहे हैं कि माइनिंग कर करके निकाल रहे हैं, जमीन के अंदर से खोद खोद करके निकाल रहे हैं। मान लो हमने सिल्वर का माइनिंग करा, सिल्वर खोद के निकाला। ऑब्वियसली अब माइनिंग करके निकाल रहे हो तो प्योर तो नहीं मिलेगा यार। देखो जब भी निकालोगे तो उधर से कुछ मिट्टी मिलेगा, पता चला सिल्वर किसी और के साथ रिएक्ट करके कंबाइंड फॉर्म में है। तो that are known as what, उसको हम लोग नाम देते हैं minerals, which is not hundred percent pure. Hundred percent pure नहीं, मतलब आप ऐसा समझो कि हमने मान लो हंड्रेड केजी सिल्वर माइनिंग करके निकाला और वो हंड्रेड केजी को हमने किसी से रिएक्शन करवा दिया, ठीक है, हंड्रेड केजी माइनिंग करके निकाला और हंड्रेड केजी को हमने किसी से रिएक्शन करा दिया। मान लो हमने रिएक्शन कराया सिल्वर का क्लोरीन के साथ और मुझे पता चला कि एजीसीएल का फॉर्मेशन होने लगा। देखो हमारा एक्सपेक्टेशन क्या है कि जब मैं हंड्रेड केजी लिया था तो हंड्रेड केजी के कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पे सिल्वर क्लोराइड बन जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन प्रैक्टिकलिटी ये है कि जब आप हंड्रेड केजी लिए थे तो वो प्योर नहीं था। मान लो ये हंड्रेड केजी में नाइंटी केजी प्योर था और दस केजी आपका मिट्टी, सिलिका, कुछ ऐसी चीजें थी। तो क्या वो दस केजी जो मिट्टी और सिलिका था वो क्लोरीन के साथ मिलकर के एजीसीएल बनाएगा? ऑब्वियसली नहीं। वो क्यों एजीसीएल बनाएगा यार? तो कौन बनाएगा? तो वो नाइंटी केजी जिसमें सिल्वर था वही रिएक्ट करके बनाएगा। अच्छा, तो ये नाइंटी केजी को हम लोग क्या बोलते हैं? प्योर मास। और ये हंड्रेड केजी क्या है? ये टोटल मास कंटेनिंग इंप्योरिटी है।
तो कभी भी अगर आपको परसेंटेज प्योरिटी कैलकुलेट करना है तो वो आप ये फॉर्मूला यूज करोगे और ऐसे ही क्वेश्चन दिया जाएगा कि आपको बोलेगा कि ये पर्टिकुलर कंपाउंड है, मिनरल है, जो रिएक्ट कर रहा है, जो हमारा इम्प्योर है, इम्प्योर मास आपको दे देगा। फिर आपसे परसेंटेज प्योरिटी पूछी जाती है प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन दे करके। अभी हमारे पास क्वेश्चन है जो आगे करेंगे। तो बेसिकली वहां पे हमको क्या ढूंढना होता है, प्योर मास ढूंढना होता है। अगर हमको प्योर मास मिल गया, अपना काम हो गया, बस, ठीक है। तो will continue इसके बारे में और भी हम लोग अब डायरेक्टली क्वेश्चन ही करेंगे। कुछ बोल रहे हो sir, can you please tell us how to reduce procrastinating on. अच्छा देखो यार, थोड़ा दिन का पेशेंस और रखो।